Hey guys, welcome to our channel. I hope आप सारे मज़े में होंगे, बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू मटर कीमा। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सी रेसिपी है और बहुत ही आसानी से बन जाती है घर के मसालों से। तो ज़्यादा देर ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ऑयल गरम कर लिया था और उसमें तीन मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस में कट करके उसको पिंक होने के लिए रख दिया है ऑयल में। ये देखिए, पिंक होने तक हम प्याज को भून लेंगे। प्याज हमारी पिंक हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डाल देते हैं 300 ग्राम जितना कीमा। तो ये मैंने मटन कीमा लिया था, वो ले लिया है और इसको हम दो मिनट के लिए ऐसे ही सौटे कर लेंगे, चला लेंगे। तो देखिए, कीमे का कलर जो है वो चेंज हो गया है मिलाने मिलाने में ही। तो अब हम इसके अंदर ये दो टेबल स्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, दो चम्मच जितना, और इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे एक कप मटर। मैंने छोटा कप लिया था, ये ले लिया है। मैंने पाँच मिनट के लिए इसको मटर डालने के बाद भी भून लिया। उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगी तीन बारीक कटे हुए टमाटर। डाल दिया। अब हम इसके अंदर मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून जितना लाल मिर्च पाउडर लिया है, एक टीस्पून हमने यहाँ पे गरम मसाला लिया है, होममेड गरम मसाला है। नमक टेस्ट के हिसाब से डालिए, मैंने यहाँ पर डेढ़ टीस्पून डाला था। एक टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया का पाउडर, एक टीस्पून हल्दी का पाउडर। और अगर आप लोगों को सीखना है कि गरम मसाला घर में कैसे बनता है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी। होममेड गरम मसाला का बहुत ही खुशबूदार बनता है, वो भी आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। मसाला मिक्स करने के बाद मैंने इसमें पाँच हरी मिर्चें डाल दी है, बीच में से कटी हुई, वो भी डालने के बाद मैं इसको फिर से मिला लूँगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी है, बहुत डिलीशियस बनती है। थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डाल देंगे क्योंकि हमें मसाले को भूनना है भी मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और फिर मसाले को बहुत अच्छी तरीके से हम भूनेंगे। मसाले में उबाल आ गया है, भुनने की खुशबू भी आने लगी है। तो यहाँ पर मैंने दो आलू डाल दिए। आलू को मैंने प्याज से पहले ही फ्राई कर लिया था, क्यूब्स में आलू को काटा और आलू को हमने फ्राई कर लिया था। उसके बाद हम इसके अंदर डाल रहे हैं। तो अगर आप करना चाहें फ्राई तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं।
और अब हम इसकी लिड लगा देंगे और पंद्रह मिनट के लिए पका लेंगे। अगर पानी कम हो तो आप पानी और भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। अब हम चेक कर लेते हैं और ये बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है। हमें आलू और मटर के गलने तक इसको पकाना है अच्छी तरीके से। पानी कम हो जाए बीच बीच में चलाओ, पानी डालो उस हिसाब से। थिक और पतला जितना भी आप रखना चाहें, गाढ़ा या पतला सालन आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग रख सकते हैं और नमक को भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा आलू और मटर जो अच्छी तरीके से गल चुका था, कीमा भी गल चुका था। मैं इसके ऊपर हरी धनिया छिड़क रही हूँ और गैस को मैं ऑफ़ कर दूँगी और फिर इसको अच्छी तरीके से मिला लूँगी। और अब हम इसे कर लेते हैं डिश आउट। हमें इतना ही थिक पसंद है तो हम इसको कर लेते हैं सर्व। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब सा आलू मटर कीमा बन के रेडी है। रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए आए हैं सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन को हिट कर दें जिससे हमारी नई वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचे। जब तक के लिए बाय बाय।